Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जय हिंद जय भारत दोस्तों, आपका अपना channel इलेक्ट्रॉनिक्स and मैकेनिक स्टडी चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों ये हमारी जो क्लास चलेगी आर आर सी, जो कि Railway Group D के लिए है और साइंस की क्लास रहेगी हमारी। और डेली हम आपको ये सेवन ए एम यानी मॉर्निंग के टाइम आपको ये प्रोवाइड कर दिया करेंगे। दोस्तों इसमें जितने भी क्वेश्चन करवाएंगे सभी के सभी रेलवे एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन हैं, जो कि पाँच सालों के क्वेश्चन हैं। तो आपका जो साइंस का जो टारगेट रहेगा दोस्तों 25 में से 25 लाने का टारगेट है। तो दोस्तों आपकी जब तक एग्ज़ाम होगी तब तक हम इस जितने भी क्वेश्चन हैं साइंस के प्रीवियस ईयर के सभी कंप्लीट करवा देंगे जब तक आपकी एग्ज़ाम होगी। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस करें। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट जरूर करें। तो दोस्तों चलते हैं अपने सीधे प्रश्न पर। तो हमारा जो पहला प्रश्न दिया गया है, शून्य डिग्री सेंटीग्रेड कितने डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना ये राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी बत्तीस फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। अगला हमारा प्रश्न है कि बारह डिग्री सेंटीग्रेड पर जल की भौतिक अवस्था क्या होती है? तो आपके सामने चार ऑप्शन आपको बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी द्रव इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है पानी का जो हिमांक बिंदु है, तो आपको बताना है पानी का हिमांक बिंदु कितना होता है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी बत्तीस फ़ारेनहाइट होता है। अगला प्रश्न है कि परम शून्य ताप को दर्शाता है, मतलब किसको दर्शाता है? चार ऑप्शन से राइट कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए शून्य से दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड से कम को दर्शाता है। अगला प्रश्न है कि क्रायोजेनिक को दर्शाता है, मतलब जो क्रायोजेनिक है वो किसको दर्शाता है? चार ऑप्शन दिए आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो उसका जो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए कम तापमान को दर्शाता है। अगला प्रश्न है कि लगभग किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होगा? तो चार ऑप्शन आपको बताना है, इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी चार डिग्री सेंटीग्रेड इसका राइट आंसर है।
अगला प्रश्न है कि केल्विन पैमाने का मानक कक्षीय तापमान कितना होता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी दो सौ तिहत्तर केल्विन इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि सेंटीग्रेड जो तापमान के माप का यूनिट है निम्नलिखित में से किस पर नामांकित है? तो चार ऑप्शन दिएगा, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी एंडर्स सेल्सियस का राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न है कि सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट स्केलों पर किस तापमान पर एक समान पाठन दर्शाएगा? तो चार ऑप्शन देगा, बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड दर्शाएगा। अगला प्रश्न है कि परम शून्य दाब की प्राप्ति होती है, तो चार ऑप्शन दिया, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो उसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी माइनस दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड के तापमान पर। अगला हमारा प्रश्न दिया गया दाब शून्य निरपेक्ष के मान पर पहुंचता है, तो आपको बताना चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी जब तंत्र की आणविक गति शून्य हो जाती है। अगला प्रश्न है कि एक अल्कोहल का क्वथनांक 78 डिग्री सेंटीग्रेड है तो केल्विन पैमाने पर तापमान कितना होगा? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर यानी कि तीन सौ इक्यावन केल्विन होगा। अगला हमारा प्रश्न दिया गया कि सेल्सियस से केल्विन पैमाने पर तापमान को बदलने के लिए आपको निम्न में से क्या करना होगा? चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी दिए गए तापमान में दो सौ तिहत्तर में क्या करेंगे, जोड़ेंगे। अगला प्रश्न है कि उस तापमान का मान कितना होता है जो मानव शरीर के सामान्य माना जाता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फ़ारेनहाइट इसका राइट आंसर है।
अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि सेल्सियस और केल्विन तापमान के बीच क्या संबंध है। तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number B zero degree centigrade बराबर दो सौ तिहत्तर केल्विन। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्न में से कौन तापमान का मात्रक नहीं है। तो चार ऑप्शन आपको बताना है इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी पास्कल इसका राइट आंसर है, जो कि मात्रक नहीं है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि किस तापमान पर पानी तरल एवं ठोस दोनों स्थितियों में विद्यमान हो सकता है। तो चार ऑप्शन आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number B zero degree centigrade पर क्या होगा, जो पानी है तरल और ठोस दोनों स्थितियों में विद्यमान रह सकता है। अगला हमारा प्रश्न है बर्फ का गलनांक बिंदु है। तो आपको बताना कौन सा है, चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर ए यानी दो सौ तिहत्तर केल्विन इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि केल्विन पैमाने पर लिए गए ताप को सेल्सियस पैमाने पर बदलने के लिए आपको दिए गए ताप में होगा, क्या होगा आपका बताना, चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी दो सौ तिहत्तर को घटाना होगा। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि घन वस्तु में ऊष्मा चालन का दर पर निर्भर नहीं करता है। आपको बताना किस पर निर्भर नहीं करता है। चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर सी घर्षण इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर तरल पानी के कणों में उसी तापमान पर बर्फ के कणों की तुलना में अधिक ऊर्जा क्यों होती है। तो आपको बताना चार ऑप्शन में से राइट कौन सा होगा। तो चार ऑप्शन दिए गए, तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी, चूंकि बर्फ से तरल पानी में रूपांतरण की प्रक्रिया के दौरान बर्फ के कण ऊष्मा ऊर्जा को अवशोषित करते हैं, इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, ऊनी कपड़े शरीर को जाड़े में गर्म रखते हैं क्योंकि, तो आप क्यों रखते हैं आपको बताना, चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका राइट है हमारा ऑप्शन नंबर ए, ऊन ऊष्मा का कुचालक है, इसका राइट आंसर है।
अगला प्रश्न दिया गया है हमारा कि ताप का अंतरण मुख्य रूप से चालन, संवहन और विकिरण से होता है। तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो उसको राइट है हमारा आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, बॉयलर भट्टियों में इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है कि विकिरण द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण मुख्य रूप से निर्भर करता है। तो आपको बताना चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो ऑप्शन हमारा है डी, मतलब उपरोक्त सभी पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न दिया गया है कि नीचे एक अभिकथन ए और एक कारण आर दिया है गया। अभिकथन ए कहता है कि लोहे की पटरियों के बीच एक छोटा सा अंतरण छोड़ दिया जाता है और कारण कह रहा है कि लोहा गर्मियों में फैलता है। तो आपको बताना सही विकल्प कौन सा है। तो चार ऑप्शन में से तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी ए और आर दोनों ही सही हैं और जो आर है वो ए की पूरी उचित तरीके से व्याख्या करता है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि तंत्र तरल पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर संचरण करती है। तो आपके सामने चार ऑप्शन, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, संवहनी संबंधी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, द्रव और गैसों में ताप अंतरण का मुख्यतः कारण है। तो आपको बताना कौन सा कारण है चार ऑप्शन में से। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी संवहन, जो कि द्रव और गैसों के ताप अंतरण का मुख्य कारण है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उष्णता का कुचालक बैंड कंडक्टर है? तो आपको बताना चार ऑप्शन में कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर ए, लकड़ी क्या है, एक बैड कंडक्टर है यानी कुचालक है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि बोरोसिलिकेट ग्लास बर्तन को माइक्रोवेव ओवन में प्रयोग किया जाता है क्योंकि, मतलब किस कारण किया जाता है, आपको बताना चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी, यह अत्यधिक ऊष्मा प्रतिरोधी है। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन विद्युत का काफी अच्छा चालक है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना इसमें राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी, ग्रेफाइट क्या है, विद्युत का काफी अच्छा चालक है।
अगला प्रश्न दिया गया, किसी वस्तु यानी पदार्थ में किसकी उपस्थिति के कारण वह विद्युत का सुचालक बनता है? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी इलेक्ट्रॉन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का सुचालक नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए चीनी मिट्टी के बर्तन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत आवेश का सुचालक है? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी तांबा इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में समानता का पता लगाएं, चांदी, तांबा, सोना, एल्यूमिनियम। तो राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर सी, ये सभी अच्छे सुचालक हैं। अगला प्रश्न है, किसी ठोस धातु का ऊष्मीय चालकता सामान्यतः बढ़ते तापमान के साथ, आपको बताना क्या होता है चार ऑप्शन में से। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी, मतलब क्या होगा, घटेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह में शामिल सर्वाधिक ऊष्मारोधी है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है option number B plastic, ebonite, कागज, कपास, बेकेलाइट और शुष्क हवा रबड़, ये क्या है, सर्वाधिक ऊष्मारोधी चालक है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि तुलनात्मक रूप से ऊष्मा के कुचालक होते हैं, तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए पीबी और एचजी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरोधक एक ऊष्मा संवेदनशील प्रतिरोधक के रूप में जाना जाता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए थर्मिस्टर इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि सौर सॉरी दोस्तों सौर कुकर सौर कुकर के अंदर का रंग क्या होता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट होगा? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी काला होता है।
अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि एक गर्म पिंड न्यूटन के ठंडक के नियम का अनुकरण करता है तो पिंड की प्रारूपी तापमान समय आरेख होगा। तो आपके सामने एक आरेख दिया गया है, इसमें से बताना राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला, यहाँ पर डी हमारा है ऑप्शन सी, यानी सॉरी दोस्तों यहाँ पर यह सी वाला है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि वह तापमान क्या कहलाता है जब एक ठोस वस्तु वायुमंडलीय दबाव पर पिघल कर द्रव बन जाती है। तो चार ऑप्शन में से क्या राइट होगा? तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी क्या होता है, गलनांक बन जाती है। अगला प्रश्न है, जिस तापमान पर तरल अपनी तरल अवस्था से ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है उसे क्या कहते हैं? तो चार ऑप्शन दिएगा, आपको बताना इसमें से राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी हिमांक बिंदु बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि दो सौ सत्तावन सेंटीग्रेड पर जल की भौतिक स्थिति क्या है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी गैसीय है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया पानी का क्वथनांक है तो कितना है आपको बताना, चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी 212 फ़ारेनहाइट है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया हिमीकरण यानी फ्रीजिंग तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं, ऐसा किस कारण होता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक्सपेंशन, इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है पानी का क्वथनांक बिंदु केल्विन पैमाने में क्या होगा? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी 373 केल्विन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, उस तापमान को क्या कहते हैं जिस पर वायुमंडलीय दाब पर द्रव उबलना शुरू कर देता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी क्वथनांक इसका करेक्ट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है किसी प्रशीतक का अपेक्षित गुणधर्म है, तो चार ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है?
तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी, इसमें से सभी। अगला प्रश्न है कि पानी का क्वथनांक बिंदु कितना होता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए, यानी 100 सेंटीग्रेड इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, जल का वाष्पीकरण होता है, तो आपको बताना चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, समस्त तापमानों पर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक सतही घटना है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन नंबर सी, वाष्पीकरण इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न हमारा दिया गया, मिट्टी के बर्तन में रखा जल गर्मियों में भी के कारण ठंडा रहता है, तो आपको बताना है किस कारण ठंडा रहता है। तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी वाष्पन के कारण। अगला हमारा प्रश्न है कि रेफ्रिजरेटर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी, वाष्पीकरण इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, गर्मी के मौसम में पंखा चलाने पर राहत अनुभव होता है क्योंकि, मतलब आपको बताना किस कारण, तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए, पंखे की हवा से हमारा पसीना तेजी से वाष्प बनकर उड़ जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, किसी तरल की समान मात्रा के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया की गति सबसे धीमी होगी? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी, वाष्पीकरण इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, गर्मी सीधे से संदर्भित नहीं होती है, तो चार ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए, थर्मल ऊर्जा का मापन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न हमारा दिया, स्थिर अवस्था में ऊष्मा प्रवाह का तात्पर्य होता है, तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है?
तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी ऊष्मा प्रवाह की दर स्थिर हो या ऊष्मा प्रवाह समय पर आधारित ना हो, तो ये हमारा राइट आंसर है। तो अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि ऊष्मा गतिकी का शून्यवां नियम यह बताता है, तो आपको बताता है क्या बताता है, चार ऑप्शन में से राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी जब दो प्रणालियां तीसरी प्रणाली के साथ ऊष्मा संतुलन में हैं तो वे एक दूसरे के साथ ऊष्मा संतुलन में होती हैं। तो ऑप्शन नंबर ये हमारा राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है निम्न में से कौन सही है। तो चार ऑप्शन में से कौन सा सही है आपको बताना है कि जल का विशिष्ट आयतन जब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ऊष्मा दी जाती है, तो आपको बताना करेक्ट कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी, पहले घटता है और फिर बढ़ता है। अगला प्रश्न है ब्रह्मांड की एंट्रोपी की प्रवृत्ति होती है, तो आपको बताना चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी अधिकतम होती है। अगला प्रश्न है कि जिसका तापमान लिया जाना है उसे स्पर्श किए बिना जिस उपकरण से उसका तापमान मापा जा सकता है वह क्या है। तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी विकिरण या अवरक्त पायरोमीटर्स का राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि एक ऊष्मागतिकी प्रणाली में ऊष्मा संतुलन तब प्राप्त किया जा सकता है जब दो पिंड पहुंचते हैं। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको बताना है इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी समान तापमान तक इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है एक ऊष्मागतिक प्रणाली में वह प्रक्रिया जिसमें आयतन स्थायी रहता है तो वह प्रक्रिया क्या कहलाती है। चार ऑप्शन में से कौन सा राइट होगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी सममितीय इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है दाब व आयतन का गुणनफल तथा आंतरिक ऊर्जा के योगफल को क्या कहते हैं। तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी एंथैल्पी कहते हैं। अगला प्रश्न है उष्णता यानी हीट से संबंधित भौतिक विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं। तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर सी, इसे बोलते हैं थर्मोडायनामिक्स, इसका राइट आंसर है।
अगला प्रश्न, ऊष्मागतिकी के किस नियम के द्वारा ऊर्जा संरक्षण के नियम को जानते हैं? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी प्रथम नियम इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है कि एक आदर्श गैस समीकरण के लिए एंथैल्पी में परिवर्तन क्या होगा यदि ताप परिवर्तन दिया गया है, जहां सीपी बराबर ऊष्मा क्षमता स्थिर दाब पर और सीवी जो दी गई है बराबर ऊष्मा स्थिर क्षम, सॉरी दोस्तों, क्षमता स्थिर आयतन पर। तो आपको बताना इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number D CP del T इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, ऊष्मागतिकी का कौन सा नियम एंट्रोपी को परिभाषित करता है? तो उसमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी द्वितीय इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, लेकिन इस इसे क्या एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। ये कौन सा नियम है आपको बताना, चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी ऊर्जा संरक्षण का नियम। अगला प्रश्न, ऊष्मा विकिरणों की गति होती है तो कितनी होती है आपको बताना, चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी प्रकाश के बराबर होती है। अगला प्रश्न, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी ऊर्जा संरक्षण का नियम इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न दिया गया है, यदि थर्मस में दो ग्लास के बीच की दीवार खाली है तो निर्वात ऊष्मीय संचरण को किस विधि द्वारा रोकता है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी संचालन संवहन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मारोधी नहीं है? तो आपको बताना कौन सा नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए एल्यूमिनियम।
अगला प्रश्न, दिसंबर माह में सूर्य की रोशनी सबसे अधिक कहाँ प्राप्त होगी? तो चार ऑप्शन में से कहाँ राइट आंसर कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए कन्याकुमारी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, सूर्य की असीमित ऊर्जा का स्रोत है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको बताना है इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर बी यानी नाभिकीय संलयन क्या है, सूर्य की असीमित ऊर्जा का स्रोत है। अगला प्रश्न है, धातु की चार गेंदों को सूर्य प्रकाश में रखा गया है तो कौन सबसे अधिक गर्म होगी? तो चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है? तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी तांबा इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों ये हमारा पार्ट कंप्लीट हुआ। आपको हमारा पार्ट कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।